Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं सुपर टेस्टी fish curry बनाने का एकदम नया, अलग और बहुत ही आसान तरीका शेयर करने वाली हूँ, जो आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम रोहू फिश लिया है। फिश को मैंने अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। ये देखिए, तो मैंने यहाँ पे रोहू फिश का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप चाहें तो कोई भी फिश ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। फिश को अच्छे से धुलने के बाद मैंने बर्तन को थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया था ताकि पानी साइड में आ जाए और सारा पानी हटा दी हूँ। फिश में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, फिश बिल्कुल ड्राई होनी चाहिए। तो सबसे पहले फिश को हम एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि फिश को हम मैरिनेट करेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच नींबू का रस। नींबू का रस डालने से इसमें चटपटा फ्लेवर तो आता ही है, साथ ही में इसका स्मेल भी खत्म हो जाता है और फिश ज़्यादा समय तक एकदम फ्रेश रहती है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। नमक का इस्तेमाल हम यहाँ पे अभी नहीं करेंगे, नमक का इस्तेमाल हम आगे ग्रेवी में एक ही बार करेंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे हाथों के हेल्प से मसालों को अच्छे से हर एक फिश के ऊपर लगा लेंगे ताकि इन पर अच्छे से मसालों की कोटिंग हो जाए। तो फ्रेंड्स, fish curry तो आपने हज़ारों बार बनाई होगी और अनेकों बार खाई होगी, पर इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिला दिया है। अब हम इनको ढक करके 10 से 15 मिनट के लिए साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो जब तक फिश मैरिनेट हो रहा है तब तक चलिए हम मसाला पेस्ट रेडी कर लेते हैं। तो इसके लिए एक मिक्सर जार में डालेंगे छः से सात छीली हुई लहसुन की कलियाँ, आधा चम्मच पपी सीड्स, इसको खसखस या फिर पोस्ता दाना भी बोलते हैं, इसमें इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। एक चम्मच डालेंगे इसमें नारियल का बुरादा, आप चाहें तो इसके जगह पर फ्रेश ताज़ा नारियल भी ले सकते हैं, उसके ऊपर का छिलका हटा करके। एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा, एक इंच कटे हुए अदरक के टुकड़े और तीन हरी मिर्च। ये कम तीखी वाली हरी मिर्च है इसलिए मैंने तीन लिया है, अगर आपकी तीखी है तो एक या दो लीजिएगा। इसमें हरी मिर्च का टेस्ट और खुशबू दोनों बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को पीस लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, मसाले पीस चुके हैं। अब हम इनको क्या करेंगे, एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और जार को खाली कर लेंगे। अब इसी जार में डालेंगे एक मीडियम साइज के टमाटर को रफली चॉप करके और एक मुट्ठी हरा धनिया डंठल के साथ ही। अब हम इनको पीस करके पेस्ट बना लेंगे। तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, टमाटर और हरा धनिया के मॉइस्चर से ही बहुत ही अच्छे से पीस जाते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, टमाटर और हरा धनिया का पेस्ट हमारा रेडी हो गया है। तो चलिए अभी इनको साइड में रखेंगे। अब चूल्हे पर चढ़ा देंगे कढ़ाई, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे तीन से चार बड़ा चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे मैरिनेट किए हुए फिश के पीसेज। तो एक बार में जितना आए उतना ही डालिएगा, कुछ स्पेस खाली रखें ताकि फिश को दूसरी तरफ पलटने में हमें सुविधा हो। अब हम इनको मीडियम टू हाई फ्लेम पर एक तरफ से तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि नीचे की फिश बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, एक तरफ से फिश बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गई है, आप देख सकते हैं नीचे से बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गई है। तो अब हम इनको एक एक करके दूसरी तरफ पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ़ से फ़िश हमारी बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गई है। ये देखिए, मैं सभी फ़िश के पीसेस को आपको पलट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं ना, बहुत ही प्यारा कलर आया है। तो चलिए अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो ऐसे साइड में लाकर कुछ सेकंड तक रुकेंगे ताकि फ़िश में जो भी एक्स्ट्रा तेल आया हो निकल करके कढ़ाई में ही रह जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, एक बैच फ़िश हमारा फ्राई हो गया है। इसी तरीके से दो से तीन बार में सारे फ़िश को फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, सभी फ़िश को मैंने फ्राई कर लिया है। देखिए, तो मैंने यहाँ पे फ़िश को डीप फ्राई किया है, लेकिन अगर आपको डीप फ्राई ना पसंद हो तो कम फ्राई करके भी ले सकते हैं, मतलब सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। अब जिस तेल में हम लोग फ़िश को फ्राई किए थे उसी तेल में डाल देंगे तीन छोटी इलायची या हरी इलायची, दो लौंग, चार से पाँच काली मिर्च के दाने और आधा चम्मच जीरा। अब इन खड़े मसालों को कुछ सेकंड तक फ्राई होने देंगे ताकि इनका फ्लेवर तेल में फैल जाए। जैसे ही खड़े मसाले हल्के से फ्राई हो जाएंगे, इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फ्राई करते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं इनका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है। देखिए, तो बस प्याज को हमें इतना ही फ्राई करना है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर और हरा धनिया का पेस्ट जो हम लोग पीस करके रखे थे। अब हम इनको प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इनको दो मिनट तक भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन निकल जाए। भूनते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे। तो दो मिनट हो गए मुझे इनको भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे मसाला पेस्ट जो हम लोग पीस करके रखे थे। बाउल में थोड़ा सा पानी डाल करके क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। साथ ही में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और कलर बहुत अच्छा आता है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर मसालों को ढक करके 12 से 15 मिनट तक भूनेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, जितने अच्छे से मसाले भुने रहेंगे ना, उतना ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होगी हमारी fish curry. तो मसालों को खूब अच्छे से भुनिएगा। तो 12 से 15 मिनट हो गए मुझे मसालों को भूनते हुए ढक करके लो टू मीडियम फ्लेम पर। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसालों से तेल सेपरेट होने लगे हैं और मसालों का टेक्सचर देखिए चेंज हो गया है। देखिए, देख रहे हैं ना कितने बढ़िया से मसाले भुन गए हैं। तो मसाले जब अच्छे से भुन जाते हैं ना, तो जब हम ऐसे चलाते हैं तो कढ़ाई में चिपकते नहीं है, मसाले छोड़ने लगते हैं और मसालों से तेल सेपरेट होने लगता है। तब समझ जाइए मसाले खूब अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो मैंने यहाँ पे दो कप पानी का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं जितना आपको ग्रेवी रखना हो, कम या ज़्यादा। अच्छे से मिला लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम हाई करके ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही फ्राई किए हुए फ़िश ऐड कर लेंगे। अब हम इनको ग्रेवी में अच्छे से डुबा देंगे ऐसे। और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इनको ढक करके तीन से चार मिनट तक पकाएंगे।
तो तीन से चार मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सुपर डिलीशियस fish curry बन के रेडी है एकदम नए तरीके से, नए टेस्ट में। और ये देखिए कलर देख रहे हैं कितना प्यारा आया है और ग्रेवी भी हमारी एकदम परफेक्ट बनी है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करके थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और ऐसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इनको ढक करके दो से तीन मिनट ऐसे छोड़ देंगे, उसके बाद इसको सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी सुपर टेस्टी fish curry एकदम नए तरीके से, नए टेस्ट में। तो देखिए ना फ्रेंड्स, बनाने का तरीका कितना आसान है और खाने में ये सुपर टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से एक बार fish curry ज़रूर बना करके देखिएगा, ये रेसिपी आप सभी को बहुत ही पसंद आएगी। तो रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।